Hello friends, welcome to my channel. आज हम Katori Blouse की Cutting करेंगे। तो इसके लिए मैंने Blouse पीस लिया है और इसे मैंने डबल फोल्ड करके रखा है। ये देखिए, यहाँ पर हमने इसे डबल फोल्ड किया है और ये डबल फोल्ड हमने टेन इंच का लिया है। जितना आपका चेस्ट का size है उसको फोर से डिवाइड करना है, plus two inch margin add कर लेना है। तो मेरा चेस्ट size है 32 इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है eight inch, plus two inch margin लेंगे तो वो आ जाएगा टेन इंच। तो इस हिसाब से हमने ये टू फोल्ड टेन इंच का ले लिया है। अभी हम लेंथ लेंगे तो Blouse की रेडी लेंथ है फोर्टीन इंच, उसमें हम वन इंच मार्जिन ऐड कर लेंगे तो फिफ्टीन इंच पर निशान लगा लेंगे और अभी इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें शोल्डर लेना है, तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स इंच और आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अब यहाँ पर हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, तो मेरा चेस्ट है 32 इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है एट इंच। तो यहाँ पर मैं एट इंच पर निशान लगा लूँगी। अभी यहाँ पर हमें कमर का फोर्थ पार्ट लेना है, तो मेरा कमर है ट्वेंटी एट इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है सेवन इंच, प्लस वन इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि हमारी वन इंच की डार्ट आएगी यहाँ पर, तो इसके लिए हम वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे और एट इंच पे मार्क कर लेंगे। अभी इन दोनों पॉइंट्स को हम जोड़ देंगे और इसके बाहर से हम टू इंच का मार्जिन ले लेंगे और स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। अभी हम आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पर हम वन इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से हम आर्मोल का शेप देंगे। अभी यहाँ पर हम डार्ट के लिए निशान लगाएंगे तो इसका हमें हाफ लेना है और यहाँ से हम डार्ट की लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ फोर इंच और स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। उसके बाद ये डार्ट हमारी वन इंच की रहेगी तो दो, दोनों तरफ हम हाफ हाफ इंच पे मार्क कर लेंगे और इन निशानों को हम तिरछा जोड़ देंगे। अभी हम नेक की मार्किंग कर लेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ टू पॉइंट फाइव इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ सिक्स इंच। यहाँ पर नेक डीप आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, मैं सिक्स इंच ले रही हूँ। उसके बाद यहाँ पर भी हम टू पॉइंट फाइव इंच लेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे और राउंड शेप दे देंगे बैक नेक के लिए। मार्किंग हो गई है, अभी हम Cutting कर लेंगे यहाँ से।
तो इस तरह से हमने बैक पार्ट की Cutting कर ली है। अभी हम फ्रंट का पार्ट कट करेंगे। तो इसके लिए फैब्रिक को हमने फिर से टू फोल्ड करके रखा है। अभी हम इसके ऊपर बैक का पार्ट रखेंगे। जब हम बैक का पार्ट रखेंगे तो नीचे से हमें वन इंच का मार्जिन रखना है, उसके बाद ही बैक पार्ट को रखना है। अब यहाँ पर फ्रंट नेक हम एज इट इज़ मार्क कर लेंगे। यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग नेक कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं जितना है उतना ही ले रही हूँ, सिक्स इंच फ्रंट के लिए भी। शोल्डर भी एज इट इज़ मार्क कर लेंगे, आर्मोल को भी मार्क कर लेना है और साइड को भी हम एज इट इज़ मार्क कर लेंगे। सिर्फ नीचे की तरफ हमें वन इंच एक्स्ट्रा ले लेना है फ्रंट पार्ट में, क्योंकि हमें फ्रंट पार्ट में बेल्ट कट करना है। इसके लिए हम वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे। इस निशान को सीधा कर लेंगे। उसके बाद ये जो हमारी फिटिंग वाली लाइन है इसे भी हम मार्क कर लेंगे। अभी बैक पार्ट को हम साइड में रखेंगे। तो ये हमारी फिटिंग वाली लाइन है। अभी हम यहाँ से हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। अभी हम यहाँ पर बेल्ट के लिए निशान लगाएंगे। तो जो बेल्ट रहेगा वो हमारा रेडी 2.5 इंच का रहेगा। तो हम हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे और थ्री इंच पर निशान लगा लेंगे और स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें हाफ इंच पे निशान लगाना है और यहाँ से हमें हल्का सा राउंड शेप दे देना है। तो ये हमारा बेल्ट हो गया। अभी हम Katori के लिए निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर मार्जिन छोड़ के ये जितना पार्ट है उसके हमें तीन पार्ट करने हैं। तो यहाँ पर ये एट इंच है तो एट को हम तीन से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है टू पॉइंट सिक्स इंच। तो हम टू पॉइंट सिक्स इंच पे मार्क कर लेंगे। यहाँ पर भी टू पॉइंट सिक्स इंच पे मार्क करेंगे। तो इस तरह से ये हमें तीन पार्ट बना लेने हैं। अभी यहाँ पर नेक की साइड है तो नेक वाली साइड से हम वन इंच पे मार्क करेंगे। किसी भी size के लिए आप Blouse बना रहे हो तो भी आपको यहाँ पर वन इंच पर ही मार्क करना है। और ये जो आर्मोल वाली साइड है यहाँ पर हम टू इंच पे मार्क करेंगे। तो यहाँ पर छोटे size के Blouse के लिए हमने टू इंच लिया है। अगर आप इससे भी बड़े size का Blouse सिल रहे हैं तो आपको two point two five inch पे मार्क कर लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर जो नीचे की साइड है यहाँ पर हम थ्री इंच स्ट्रेट ड्रॉ करेंगे। उसके बाद हम इन निशानों को कर्व शेप में जोड़ देंगे।
तो इस तरह से ये हमने मार्किंग कर ली है कटोरी की। अभी हम इसकी Cutting कर लेंगे। यहाँ पर हमें फ्रंट आर्म होल से Cutting करनी है। उसके बाद हम बेल्ट को भी सेपरेट कर लेंगे और उसके बाद हम कटोरी की यहाँ से Cutting कर लेंगे। तो इस तरह से हमने Cutting कर ली है। अभी कटोरी की हम अलग से Cutting करेंगे फैब्रिक पे। तो बेल्ट को और साइड के पार्ट को हम साइड में रख देंगे। और हमने ये फैब्रिक लिया है और फैब्रिक को हमें डबल फोल्ड में लेना है। ये देखिए हमने इसे डबल में रखा है। अब इसके ऊपर ये जो हमने कटोरी कट की है इसे हम रखेंगे। सीधी साइड से हमें सीधी साइड ही इसे रखना है इस तरह से। और यहाँ पर जो कटोरी का बॉटम है, बॉटम की साइड यहाँ पर हम दोनों तरफ वन वन इंच पे मार्क कर लेंगे, एक्स्ट्रा बढ़ा लेंगे दोनों तरफ वन इंच। और ये जो कटोरी का सेंटर है यहाँ से हम नीचे की तरफ 1.5 इंच पे मार्क करेंगे। किसी भी size के लिए आपको यहाँ पर 1.5 इंच पे ही मार्क करना है। उसके बाद इन निशानों को हम तिरछा जोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पर नेक वाली साइड में हमें कोई भी चेंज नहीं करना है, इसे हम तिरछा जोड़ लेंगे। यहाँ पर हमें मार्जिन नहीं लेना है और नेक को हम एज इट इज़ मार्क कर लेंगे। और यहाँ पर हम हाफ इंच का मार्जिन लेंगे और इसे हम नीचे के पॉइंट को जोड़ देंगे इस तरह से। तो इस तरह से हमें मार्किंग कर लेनी है। अभी मैं आपको फिर से एक बार समझा रही हूँ। तो जो कटोरी का हमारा बॉटम है यहाँ पर हम दोनों साइड में वन वन इंच बढ़ा लेंगे और नीचे की तरफ हम डेढ़ इंच बढ़ा लेंगे और इन निशानों को हम तिरछा जोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम कोई भी मार्जिन नहीं लेंगे, इसे तिरछा जोड़ेंगे। नेक को हम एज इट इज़ मार्क कर लेंगे और यहाँ पर हम हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए इसे नीचे की तरफ जोड़ देंगे इस तरह से। तो अभी ये जो हमारी पहले वाली कटोरी है इसको हम यूज़ नहीं करेंगे, तो इसको हम हटा देंगे और ये कटोरी हम अटैच करेंगे, तो इसकी हम Cutting कर लेंगे।
ये कटोरी हमारी Blouse में अटैच होगी। अब यहाँ पर हम जो सेंटर है कटोरी का, यहाँ पर हम थ्री इंच पे मार्क करेंगे डार्ट के लिए। थ्री इंच पे मार्क करना है और इसे स्ट्रेट ड्रॉ करना है नीचे। उसके बाद यहाँ से हम 1.5 इंच पे मार्क करेंगे। दोनों साइड में हमें 1.5 इंच पर ही मार्क करना है और इन्हें हमें तिरछा जोड़ देना है। तो ये हमारी डार्ट होगी। उसके बाद इसे सेंटर से पकड़ते हुए जहाँ पर हमने निशान लगाया है वहाँ पर हम एक कट लगा लेंगे। तो जिससे कि जब हम इसे स्टिच करेंगे तो हमें डार्ट डालने में आसानी होगी। तो इस तरह से ये हमारे दो पार्ट्स हैं और ये साइड के दो पार्ट्स हैं और ये हमारा बेल्ट है। तो जब हम ये डार्ट स्टिच करेंगे इस तरह से तो ये जो हमारा size आएगा कटोरी का वो इसमें बराबर बैठ जाएगा और ये नीचे से हमारा बेल्ट लगेगा। अभी हम स्लीव्स की Cutting करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है। ये देखिए यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। और ये फोर फोल्ड हमने लिया है नाइन इंच का, जितना आपका आर्मोल है उससे तीन इंच ज़्यादा लेना है। तो मैंने आर्मोल सिक्स इंच लिया था, इसके लिए मैंने नाइन इंच का फोर फोल्ड ले लिया है। इससे जब आप स्लीव अटैच करोगे तो आपका स्लीव कम नहीं पड़ेगा। अब यहाँ ओपन साइड से हम 2.5 इंच पे मार्क करेंगे और इसी निशान को हम तिरछा जोड़ देंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर लाइन के ऊपर से हम बैक का आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। और अभी लाइन के नीचे से हम फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। तो ये हमारा फ्रंट का आर्मोल है। अभी हम स्लीव्स की लेंथ लेंगे तो स्लीव्स की रेडी लेंथ है फोर इंच प्लस हम डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे तो 5.5 इंच पर मैं निशान लगा लूँगी। अभी इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। अभी यहाँ पर हम स्लीव्स बॉटम लेंगे तो स्लीव बॉटम है मेरा five inch plus one point five inch का हम मार्जिन ले लेंगे और इन दोनों निशानों को हम जोड़ देंगे। तो अभी हम स्लीव की Cutting करेंगे। सबसे पहले हम बैक आर्मोल से Cutting करेंगे। तो हमने स्लीव की Cutting कर ली है। अभी हम स्लीव को ओपन करेंगे और फ्रंट का आर्मोल कट कर लेंगे।
तो हमने फ्रंट का आर्मोल कट कर लिया है। तो इस तरह से ये हमारे दोनों साइड के दो स्लीव्स हैं।